हेलो फ्रेंड फ्रेंड आज की वीडियो में हम बताएंगे आपको न्यू फोल्डर का शॉर्टकट की के बारे में कि न्यू फोल्डर जो शॉर्टकट की कैसे बनाया जाता है, ठीक है फ्रेंड, एकदम शॉर्ट तरीके से। और एक छोटा सा वीडियो हमने यहाँ पे बना रखा है, आप पूरी इस वीडियो को पूरा देखना फ्रेंड। टू मिनट्स में आपको कैसे मालूम पड़ जाएगा कि कैसे शॉर्टकट की बनाते हैं, चाहे वो हम डेस्कटॉप पे हो, चाहे वो आप किसी भी फाइल के अंदर, किसी फोल्डर के अंदर आप न्यू फोल्डर को बना सकते हैं फ्रेंड, ठीक है फ्रेंड। एक शॉर्टकट की है, आपको ये रखना है याद, और आप कहीं पे भी शॉर्टकट की से कीबोर्ड से फोल्डर बना सकते हो फ्रेंड, ठीक है। Thank you so much.
पे कंट्रोल शिफ्ट एन दबाया मैंने और यहाँ पे न्यू फोल्डर बन गया। मैं इसमें लिख देता हूँ जैसे रवि के नाम से मैं इसको बना देता हूँ फ्रेंड, ठीक है। ये देखिए रवि के नाम से क्या दबाना है फ्रेंड, यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और एन, कंट्रोल प्लस शिफ्ट और प्लस एन, मतलब प्लस मैंने ऐसे लिखा है, आप खाली कंट्रोल का बटन दबाना, शिफ्ट का बटन दबाना और एन दबाना, तो इस तरह से आपका यहाँ पे न्यू फोल्डर बन जाएगा फ्रेंड। शॉर्टकट की है। अगर आप अंदर देखेंगे डी लोकल डिस्क डी में या ऐप में, तो यहाँ पे हम कैसे बनाएंगे देखो फ्रेंड, यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और एन दबाएंगे तुरंत देखो फ्रेंड यहाँ पे इस जगह पे न्यू फोल्डर रेडी हो गया। इस फोल्डर का नाम भी हम दे सकते हैं, आप चाहो तो राइट क्लिक करके रीनेम भी लिख सकते हैं, इसका नाम बदल भी सकते हैं। और यहाँ पे लिख देते हैं जैसे मैंने ऑप्शन लिख दिया फ्रेंड, क्या लिख दिया यहाँ पे ऑप्शन, तो ये देखिए फ्रेंड, ठीक है। बाहर क्लिक कर देना तो ये ऑप्शन के नाम से फोल्डर बन गया। तो कहीं पे भी, चाहे इस फोल्डर के अंदर भी एक फोल्डर और बनाना है आपको, तो उसी तरह से करना है, कंट्रोल शिफ्ट और एन दबाना है ये फ्रेंड। तो ये बहुत ही आसान शॉर्टकट की है, आपको समझ में आया होगा और आई होप आपको पसंद भी आया होगा। तो इस तरह के वीडियो हम बनाते रहते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए फ्रेंड, ताकि इस तरह के वीडियो हम बनाते रहते हैं। और भी वीडियो हमने बना रखी है, आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। आई बटन भी दबा सकते हैं। Thank you so much.